हेलो दोस्तों, मैं हूं आपकी Lisa and welcome to my show Kismat cards. और मैं आ गई हूं आपकी वीकली रीडिंग लेके, जो कि है मेरे कर्क राशि वालों के लिए। हम देखने वाले हैं कि आपका एक से सात अक्टूबर तक कैसा जाने वाला है। तो आइए देखते हैं कि आपकी क्या एनर्जीज रहने वाली है कर्क राशि वालों। एंड ऑल्सो स्टार्ट करने से पहले मुझे ये चीज़ बोलनी है, क्योंकि ये कलेक्टिव रीडिंग है, हो सकता है आपके लिए कुछ पार्ट रेजोनेट ना करे, हो सकता है कुछ करे, हो सकता है बहुत कुछ करे। तो जो रेजोनेट करता है वो लीजिए, जो नहीं करता उसको, उस रीडिंग को अपने ऊपर फोर्स मत कीजिएगा। सो आइए स्टार्ट करते हैं कर्क राशि की एक हफ्ते की एनर्जी। ऑल राइट, सो सबसे पहले तो एक और कार्ड गिर गया, तो मैं उसको कार्ड को भी ले रही हूँ आप लोगों के लिए। आप लोगों के लिए बहुत सारे मैसेजेस मुझे दिख रहे हैं। तो पहली चीज़ तो ये कि आपका जो ये वीक जाने वाला है ना, ये बहुत एक एडवेंचर के जैसे जाने वाला है। जैसे एक वो राइड होती है ना, पता नहीं होता कि कब कौन सी बम्पी रोड आएगी, कब कौन सा टर्न आएगा, क्या नहीं आएगा। तो मुझे पूरी पूरी एनर्जी ऐसी लग रही है कि आपका बहुत ही एडवेंचरस वीक जाने वाला है। हो सकता है आपके पहले वाला जो वीक रहा हो वो थोड़ा सा ऐसे लेज़ी वाला वीक रहा हो कि कुछ काम नहीं है इतना करने को, लेज़ी फील कर रहे हैं, लो एनर्जी में फील कर रहे हैं। वो चीज़ आपकी इस हफ्ते तो बिल्कुल रहने नहीं वाली है। तो एकदम रेडी रहिए कि आपका जो ये हफ्ता है एकदम ऐसे निकलने वाला है, एक झपकी मारते हुए निकलने वाला है आपका आ, ये हफ्ता। लेकिन उसके साथ साथ आपको ये याद रखना है कि इस हफ्ते में बहुत कुछ होने वाला है। ऐसा हो सकता है कि बहुत सारी लड़ाइयाँ हों, हो सकता है बहुत सारे चैलेंजेस आएँ आपके इस हफ्ते में, लेकिन आपको जो ध्यान रखना है वो ये ध्यान रखना है कि आपको जीत तो मिलनी है, लेकिन आप वो किस तरीके से ले रहे हो वो आपको डेफिनेटली ध्यान रखना है। करियर में मुझे डेफिनेटली लगता है कि आपको एक रिकग्निशन मिल सकता है। हो सकता है कुछ लोगों का प्रमोशन हो, एक छोटी सी रिकग्निशन लग रही है, ऐसा नहीं लग रहा कि कुछ बहुत मास लेवल पे हो, चाहे छोटे लेवल पे भी हो, लेकिन एक अच्छा रिकग्निशन मुझे दिख रहा है। आ, दूसरा मुझे ये भी लग रहा है कि कोई आपकी लाइफ में कोई एक ऐसा इंसान भी है जहाँ पे वो अपनी जीत के लिए, अपनी विक्ट्री के लिए कुछ ऐसी चीज़ें कर जाते हैं जो आपके लिए सही नहीं होती हैं। यहाँ पे मुझे किसी की बहुत ज़्यादा सेल्फिश इंटेंशंस दिखाई दे रही हैं, तो ऐसी सेल्फिश इंटेंशन से बचना है। आ, यहाँ पे मुझे एक ऐसी एनर्जी भी दिखाई दे रही है जहाँ पे मुझे दो लोग दिखाई दे रहे हैं। एक हो सकता है एक ऐसा इंसान हो जो आपकी एक्चुअली में आपके सक्सेस के बारे में सोचता हो, आपके वेलबींग के बारे में सोचता हो, आपके वेल विशर हो, और एक इंसान मुझे ऐसा लग रहा है जिसने एक मुखौटा पहना हुआ है कि वो आपके वेल विशर है, लेकिन वो आपके वेल विशर बिल्कुल भी नहीं है। ये एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग मैसेज है और हो सकता है कि कुछ ऐसा सच भी बाहर निकल के आए इस वीक में। कुछ शॉकिंग रेवलेशंस हो सकते हैं, आपको किसी का सीक्रेट पता चल सकता है, किसी की बात पता चल सकती है, और वो ऐसी चीज़ तो होगी जो आपको अफेक्ट करेगी। ओके, और वो इफ़ेक्ट मुझे ऐसा नहीं लगता कि आपके लिए बहुत मुश्किल हो जाएगा वो वीक या कुछ भी ऐसा, बट मुझे ऐसा लग रहा है कि आपके लिए कुछ इन्फॉर्मेशन जानना, कुछ चीज़ें जानना बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है और वो चीज़ इस वीक में होगी। तो आपको डेफिनेटली करेज भी रखना पड़ेगा। कहीं कहीं पे एक ऐसी सिचुएशन मुझे दिखाई दे रही है जहाँ पे आपको लगे कि अब मैं इस चीज़ से कैसे निकलूँ, इस चीज़ से तो मैं निकल ही नहीं सकता, लेकिन ऐसा नहीं है। कोई भी ऐसी चीज़ नहीं होती है जो हम लोगों के लिए इम्पॉसिबल हो, राइट। तो जैसे आप ये देख रहे हो, ये जो फूल है ये पत्थर में से उग रहा है, तो अगर ये फूल पत्थर में से उग सकता है तो आप भी कुछ भी कर सकते हो, क्योंकि आपके पास वो अनलिमिटेड पोटेंशियल है जिसके अंदर आप टैप कर सकते हो और आपको टैप करने की नीड भी है और मुझे लगता है आप करोगे भी। तो आपका जो स्टार्टिंग ऑफ द वीक है वो हो सकता है थोड़ा धीरे धीरे निकले, लेकिन उसके बाद जो उसकी रफ्तार होगी वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी। कुछ लोगों के लिए मुझे ये भी लग रहा है कि हो सकता है कि आप किसी को मिस करें, ठीक है, या किसी अपॉर्चुनिटी को लेके भी मुझे लग रहा है कि एक रिग्रेट भी मुझे कहीं ना कहीं थोड़ा सा दिख रहा है कि किसी चीज़ को लेके एक रिग्रेट में रहना कि you know अब वो अपॉर्चुनिटी क्यों नहीं है, अब वो सॉल्यूशंस क्यों नहीं है। लेकिन आपको ध्यान रखना है कि अभी भी आपके पास चांस है। तो अगर आप किसी भी चीज़ को ठीक करना चाहते हो, चाहे वो आपकी रिलेशनशिप है या वो आपका करियर है, वो चीज़ डेफिनेटली होते हुए मुझे दिख रही है। और आ, साथ साथ मुझे कर्क राशि वालों के लिए ये भी दिख रहा है कि आप लोग किसी ना किसी चीज़ में ना बहुत ज़्यादा लेज़ी हो रहे हो, तो उस चीज़ को लेके लेज़ी नहीं होना, चाहे वो आपकी हेल्थ है, चाहे वो आपकी रिलेशनशिप्स हैं, चाहे वो आपका करियर है। Do not become lazy, lazy नहीं होना है। ये बार बार मुझे मैसेज मिल रहा है कि आप किसी चीज़ को बहुत लाइटली लिए जा रहे हो और जब वो बम फूटेगा तो वो बहुत बुरे तरीके से फूटेगा, ओके। और अगर कोई आपको लेके लेज़ी हो रहा है तो वहाँ पे वो बम फूटेगा, ओके। एंड हाँ, आ, कुछ एक ऐसी मुझे एनर्जी दिख रही है जहाँ पे आपको एक वो गिरगिट वाली एनर्जी से थोड़ा सा बच के रहना है, क्योंकि एक इंसान मुझे इस वीक में एक ऐसी एनर्जी दिख रही है जो अपने कलर्स बहुत जल्दी चेंज करेंगे, अपनी कन्वीनियंस के हिसाब से वो कलर्स चेंज कर सकते हैं, तो उस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। तो ये था हमारा वीकली एनर्जी अपडेट हमारी कर्क राशि के लिए। आई होप आपको कुछ ना कुछ इससे हेल्प मिली हो, आपको रेजोनेट किया हो, और अगर आपको कोई भी डाउट है तो नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए। Thank you so much, bye bye, take care.
अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो हमारे चैनल Jeevanjali को सब्सक्राइब करें।